PG welcome see you in PG point. So देखिए, आज के वीडियो में हम लोग न्यू न्यू यूनिट शुरू कर रहे हैं और इसका क्या नाम है आपका, तो intelligence यानी बुद्धि। आप तो सोच रहे होंगे अरे मैम ये क्यों पढ़ाओगे आप, ये तो हम बुद्धिमान आदमी हम ऐसे ही लिखे आएंगे। हम कहा काहे टेंशन ले रहे हो, अभी समझ में आएगा जब आप अलग अलग मनोवैज्ञानिक के अनुसार पढ़ोगे। सो देखिए, ये टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग है, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, इवन ये यूनिट के अंत तक बने रहिएगा। फोर से फाइव डेज लगेंगे आपकी इस यूनिट को ख़त्म होने में और इससे बहुत सारे क्वेश्चंस ना सिर्फ आपके b.ed फर्स्ट सेम में या फिर b.ed first year में, अपितु तो आपके टेट, सीटेट, सुपर टेट के दृष्टिकोण से भी ये यूनिट बहुत इंपॉर्टेंट साबित होगी। ठीक, पहली बात। दूसरी बात, जो बच्चे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। तीसरी बात, यदि आपको इन क्लासेस की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए। टेलीग्राम पे या तो आप PG Point सर्च कर लो, जो चैनल का नेम है इसी यूट्यूब चैनल का, या आप एक काम करो, देखो यहाँ पे कमेंट सेक्शन और टेलीग्राम पे ऑलरेडी एक लिंक है पिंड, इसी के थ्रू आप क्लिक करो, वहाँ पे ज्वाइन लिख के आएगा, आप ज्वाइन कर लो, रेगुलर पीडीएफ आपको वहीं मिलेगी। और पेपर वन की आपकी अस्सी मार्क्स की क्लासेस जहाँ पे प्लेलिस्ट लिखा होगा ना, वहाँ देखो मिल जाएंगी। उसके बाद में पेपर टू की क्लासेस आपकी सुबह चल रही हैं, पेपर थ्री की क्लासेस आपकी शाम को ये चल रही है। ठीक है, तो ये तीनों paper, even paper one complete हो चुका है पूरा, पेपर टू और थ्री भी कंप्लीट हो जाएगा। फिर उसके बाद में कुछ न्यू पेपर स्टार्ट करेंगे और साथ में कुछ प्रैक्टिस सेशंस भी रखेंगे, वरना आप लोग सब बाउंस हो जाएगा, है ना। सो आइए हम लोग अपना शुरू करते हैं बुद्धि वाला चैप्टर, intelligence. सबसे पहले जानेंगे कि बुद्धि का अर्थ क्या है और उसकी परिभाषाएं क्या हैं। यहाँ पे आपको बुद्धि की परिभाषा नहीं पढ़नी होती, परिभाषाएं पढ़नी होती है, मतलब अलग-अलग साइकोलॉजिस्ट के अकॉर्डिंग पढ़ना होता है। सर्वप्रथम सन अट्ठारह सौ पंचानबे में हर्बर्ट स्पेंसर ने बुद्धि शब्द का प्रयोग किया। अगर ये क्वेश्चन पूछा गया है, अ, उसमें यूपी टेट में कि सर्वप्रथम बुद्धि शब्द का प्रयोग किसने किया था, एक नंबर का, तो आप क्या टिक लगाएंगे वहां पे, हर्बर्ट स्पेंसर ने। ठीक, अब बुद्धि क्या है भाई, क्वेश्चन आता है बुद्धि क्या है, व्हाट इज intelligence. तो इस संबंध में मनोवैज्ञानिकों में सदैव मतभेद रहे हैं। अर्थात हमने पूछा आपसे कि बताओ फल खाना अच्छा होता है कि खराब, तो आपने कहा कि मैम फल खाना बहुत अच्छा होता है। एक बच्चा उठा, उसने कहा मैम वेट, फल खाना मॉर्निंग के टाइम पे अच्छा होता है, लेकिन यदि आप इवनिंग और रात में खाएंगे तो मे बी आपको कोल्ड हो जाए। एक बच्चा उठा, कहा कुछ नहीं होता है मैम ऐसा, आप बस फल खाओ, उसमें आपको विटामिन मिलेंगे, सब फायदा करेगा। एक बच्चे ने कहा, उसका अलग ही परिप्रेक्ष्य था, क्या वो उठा बोला मैम आप इन सब की बातें छोड़ो, हम लोग तो कभी भी फल खा सकते हैं क्योंकि हम लोग को अभी, अ, बुढ़ापे की ओर नहीं है, ठीक, लेकिन जो लोग बूढ़े हैं उनको फल नहीं देना चाहिए, खासकर खट्टे फल नहीं देना चाहिए, उनको जुकाम हो जाएगा। तो कुल मिला के कहने का तात्पर्य ये है कि सबके अलग-अलग मतभेद रहे कि नहीं फल को लेकर के, बस वैसे ही बुद्धि को लेकर के जब जब भी बुद्धि के ये पूछा गया कि बुद्धि क्या है, तो हर आदमी ने अपना अलग-अलग रिप्लाई किया। तो उसी के परिप्रेक्ष्य में जो बहुत ज़्यादा फेमस हो गए साइकोलॉजिस्ट, उन्हीं के अनुसार डेफिनेशंस बन गई। सो आइए जानते हैं कि क्या है पूरी जानकारी कि इस मतभेद का अंत करने के लिए प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक अनेक अवसरों पर एक एकमत हो चुके हैं। सन 1910 में अंग्रेजी, अंग्रेज मनोवैज्ञानिक की सभा हुई। 1923 में विश्व में मनोवैज्ञानिक की अंतर्राष्ट्रीय परिषद यानी इंटरनेशनल कांग्रेस हुई। पर जैसा कि रॉस ने लिखा, रॉस ने क्या लिखा, देखो let me change the colour of my pen. देखो रॉस ने क्या लिखा कि कि वे यह निश्चित नहीं कर सकें कि बुद्धि में स्मृतियां, कल्पना, भाषा, अवधान, गामक योग्यता यानी मोटर और संवेदना सम्मिलित है अथवा नहीं। मतलब ये नहीं क्लियर कर पाएंगे ये सब चीजें बुद्धि के अंतर्गत आती हैं कि नहीं आती हैं। वैसे नॉर्मली क्या बोलते हैं, जब बुद्धि बढ़ रही थी तब तुम कहाँ खड़े थे, बताओ, पीछे खड़े थे। अब देखो जरा संक्षेप में यदि कहा जाए तो बुद्धि का अर्थ है स्पष्टीकरण यानी एक्सप्लेनेशन, जिसे अंग्रेजी में कंस्ट्रक्ट के नाम से जाना जाता है। इसलिए बुद्धि जो केवल अर्थमात्र है तथा इसकी कोई भौतिक सत्ता। देखिए बहुत दिन से आपको एक कंफ्यूजन थी ना कि क्या ma'am C S J M U के अनुसार मार्केट्स में नए सिलेबस के सेमेस्टर प्रणाली के अनुसार बुक्स अवेलेबल है। जी हाँ, आपके रिवाइज सिलेबस के अनुसार बुक्स मार्केट्स में b.ed की अवेलेबल है। आपका अपना पब्लिकेशन SVPM यानी कि Shri Vinod Pustak Mandir के नाम से ये जो आपका पब्लिकेशन है, तो इसमें आपको हम दिखाएंगे आज पेपर वन की ये जो बुक है शिक्षा के दार्शनिक परिप्रेक्ष्य। तो फॉर्मेट क्या रहने वाला है, क्या रहने वाला है इनका इंडेक्स, सब कुछ जानेंगे। तो देखिए गुरुशरण दास त्यागी जी, डॉक्टर बीबी सिंह जी राइटर हैं, और सिलेबस के अनुसार यदि बात की जाए तो सिलेबस इन्होंने पहले अपनी पुस्तक में अंग्रेजी के पॉइंट्स में दे रखा है, और जैसा कि आपको पता है कि जो उसके बाद में सिलेबस इन्होंने Hindi में दे रखा है, Hindi में जो दे रखा है सिलेबस उसमें क्या हुआ है, जो हेडिंग्स हैं आपकी वो अंग्रेजी में भी दे रखी हैं, ठीक है। सो जैसा कि आपको पता है कि इस बार आपके न्यू सिलेबस में क्या ऐड हुआ है, तो गिज्जू भाई के विषय में ऐड हुआ है ना, तो इन्होंने देखिए वो सारे टॉपिक्स यहाँ पे कवर किए हैं। ये सब चीजें आपको बता दें न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग ये बुक्स डिजाइन की गई है। यूनिट वन में जब आप चैप्टर वन ओपन करेंगे तो देखेंगे कि वहां पे जो भी चीजें पढ़ाई जाएंगी उसमें जो मेन मेन टर्म होते हैं, जैसे जैविक का बायोलॉजिकल, इन्होंने English में भी ट्रांसलेशन दे रखा है। साथ में मेन बात जो सबसे बढ़िया रहे इस बुक की वो ये है कि इसमें आपको दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी कराए जाएंगे, लघु उत्तरीय के भी क्वेश्चन आंसर के क्वेश्चन मिल जाएंगे इंपॉर्टेंट, और बहुविकल्पीय भी मिल जाएंगे, जो बहुत बड़ा क्वेश्चन था ना, तो आपकी सब कुछ प्रैक्टिस हो सकती है इससे, आप चाहें तो परचेज कर सकते हैं, ठीक है। सो आइए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। सत्ता नहीं है, भौतिक सत्ता ना होने के कारण इसके आयाम यानी डायमेंशंस भी भौतिक नहीं है, अपितु ये केवल इनके कुछ गुण मात्र हैं। देखो अब क्या दूसरे शब्दों में बोरिंग ने क्या कहा, याद रखिएगा, सारे साइकोलॉजिस्ट के अकॉर्डिंग आपको पढ़ना है, लेकिन जब आप याद रखिएगा तो दो चार लोगों के अनुसार याद रखिएगा कि बुद्धि परीक्षण को मापता है, मतलब जो आप कर रहे हैं काम वो सही है गलत है, सही दिशा में कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, तो इन सबको मापता है, वही बुद्धि है। बुद्धि एक ऐसा सामान्य शब्द है जिसका प्रयोग हम अपने दिन प्रतिदिन की बोलचाल की भाषा में अधिक करते हैं तथा सीखने, समझने एवं अच्छी स्मरण शक्ति आदि गुणों के लिए हम बुद्धि शब्द का प्रयोग करते हैं, ठीक। अब देखो, मनोवैज्ञानिक ने बुद्धि को परिभाषित करने की कोशिश की है। सबसे पहले बोरिंग ने बुद्धि की एक औपचारिक यानी फॉर्मल परिभाषा दी कि बुद्धि परीक्षण जो मापता है वही बुद्धि है, लेकिन बुद्धि को मापने की बहुत सी विधियाँ हैं, इनमें किस परीक्षण के द्वारा किए गए मापन को बुद्धि कहा जाएगा यह स्पष्ट नहीं है। बोरिंग के बाद अनेक मनोवैज्ञानिक ने बुद्धि को भिन्न भिन्न ढंग से परिभाषित करने की कोशिश की है। इन्हें तीन वर्गों में बांटा गया है। आइए जानते हैं क्या। पहला, वातावरण से समायोजन, दूसरा बुद्धि का वर्गीकरण, तीसरा अमूर्त चिंतन करने की योग्यता, ठीक है। और ये क्या है सारा, और सीखने की क्षमता, यानी बुद्धि का जो वर्गीकरण किया गया वो कितने पार्ट्स में किया गया। देखो बुद्धि को कितने पार्ट्स में डिफाइन किया गया, तीन पार्ट्स में। पहला वातावरण से समायोजन, दूसरा सीखने की क्षमता के रूप में, तीसरा अमूर्त चिंतन करने की योग्यता। तो नंबर वन ये हो गया, नंबर टू ये हो गया और नंबर थ्री आपका ये हो गया, ठीक। एक बार बताओ जरा कैसे हैं, पहली बात तो ये बताओ क्लासेस समझ में आ रही हैं कि नहीं आ रही है। बहुत से बच्चे तो नए हैं, उनको बता दिया जाए पेपर वन भाई आप लोग कंप्लीट कर लो ट्वेंटी एट वीडियोस के साथ में। और जिनकी जो समस्याएँ हैं वो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दिया करो कि, और हाँ जो बच्चे ये प्लीज़ एक मेरी बात सुन लो आज आप लोग, देखो बहुत ज़रूरी बताते हैं। जो बच्चे ये कहते हैं कि मैम मैं इस यूनिवर्सिटी से हूँ या उस यूनिवर्सिटी से हूँ या फलाने यूनिवर्सिटी से हूँ या ढेकाने यूनिवर्सिटी से हूँ, तो मतलब कुल मिला के ए टू जेड आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, आप एक बात गांठ बांध लो क्या, पहले तो अपना सिलेबस डाउनलोड करो, ऑफिशियली नहीं मिल रहा है तो जाओ कॉलेज, चाहे जैसे सिलेबस लेकर के आओ। जब सिलेबस ले आओ उसके बाद में देखो क्लास में आपको थंबनेल दिखता होगा ऊपर, वहाँ पे यहीं पे एक टॉपिक मेंशन रहता है, आप अब चेक कर लो, अगर वो टॉपिक आपके में है तो वो क्लासेस पढ़ लो, नहीं है तो मत पढ़ो, सो सिंपल, ठीक। और C S G M U वाले, Lucknow university, C S G M U वाले बच्चे बिल्कुल निश्चिंत रहो, क्योंकि आपके में सेमेस्टर प्रणाली आई है तो आपके अनुसार हम क्लासेस दे रहे हैं, क्योंकि आप लोग बहुत कंफ्यूज हैं, ठीक। अब आप लोगों को तो बिल्कुल टेंशन ना लो, अब आप लोग तो मत पूछना कि मैम क्या ये C S G M U के अनुसार, वरना तो हम जहर खा के मर जाए, बताओ मर जाए कहाँ। <laughs> नहीं परेशान नहीं हो, just part of joke only, बस मजाक तक सीमित था ये शब्द, मरेंगे नहीं इतनी जल्दी, तुम लोगों को टॉप करवा बिल्कुल एकदम जब स्कूल स्कूल जाने लगोगे ना उसके बाद सोचेंगे, ठीक। अब देखो, परंतु बाद में अनुभव किया गया कि इन तीनों श्रेणियों में यह दोष है, प्रत्येक श्रेणी की परिभाषाओं में बुद्धि के मात्र एक पहलू या पक्ष के आधार मानकर बुद्धि को परिभाषित किया गया है, जबकि बुद्धि में केवल एक तरह की क्षमता सम्मिलित नहीं है। मतलब जैसे सिर्फ उसको, जैसे मैंने कहा कि ये फल खाने के क्या लाभ होते हैं, तो आपने सिर्फ उसको विटामिन्स के दृष्टिकोण से बांट दिया, नहीं, आप उसको इस भी दृष्टिकोण से तो बांटो कि सामने वाले को पसंद आएगा कि नहीं आएगा। बच्चा है तो उसको आप क्या खिलाओगे, तो उसको ये फल ज़्यादा नहीं देना चाहिए या दे ये देना चाहिए, उसको ज़्यादा फायदा होगा। तो मतलब हर एक परिप्रेक्ष्य से, हर एक दृष्टिकोण से आपके किसी भी चीज़ों को सोच के समझ के डेफिनेशन देनी चाहिए। बल्कि इनमें अनेक तरह की क्षमताएं जिसे सामान्य क्षमता कहते हैं सम्मिलित होती हैं। इस उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए कुछ मनोवैज्ञानिक ने बुद्धि को दूसरे ढंग से परिभाषित किया है। सो आइए जानते हैं किस ढंग से परिभाषित किया है। वेस्लर के अनुसार क्या कहा गया कि अभिप्रयुक्त करने, तर्कयुक्त चिंतन करने तथा पर्यावरण के साथ प्रभावपूर्ण ढंग से व्यवहार करने की शक्ति व्यक्ति की संपूर्ण अथवा सार्वभौम क्षमता ही बुद्धि है। क्या उनका मतलब ये हुआ, जैसे मैंने आपसे कोई प्रश्न पूछा कि बताओ ये है, ऐसा ऐसा होता है, आपने कहा नो मैम आप गलत बोल रहे हो, ये काम ऐसे नहीं, अगर हम लोग ऐसे करेंगे तो थोड़ा जल्दी भी सिलेबस कंप्लीट होगा और हमारी प्रैक्टिस भी हो जाएगी। मतलब आपने हमको राय दी, तो क्या हुआ, ये तर्कयुक्त जो चिंतन हुआ आपका, ये भी किसके अंतर्गत आएगा, बुद्धि के अंतर्गत आएगा। किसके अनुसार, वेस्लर के अनुसार। ठीक, अब यदि हम लोग बात करें रॉबिन्सन एवं रॉबिन्सन के अनुसार, तो इन्होंने क्या बताया कि बुद्धि से तात्पर्य संज्ञानात्मक व्यवहार यानी कॉग्निटिव बिहेवियर के संपूर्ण वर्ग से होता है, जो व्यक्ति में सूझ के द्वारा समस्या समाधान करने की क्षमता, नई परिस्थितियों के साथ समायोजन करने की क्षमता, अमूर्त रूप से सोचने की क्षमता तथा अनुभवों को लाभ उठाने की क्षमता का रखता है। सबसे पहली बात तो ये है कि नई परिस्थितियों के साथ समायोजन, जैसे मान लो अभी तक आप लोग स्कूल लाइफ में थे, ठीक है, अब जैसे ही आप कॉलेज लाइफ में एंटर करते हैं तो वो दुनिया ही भाई अलग हो जाती है, नहीं दुनिया बदल जाती है। अब कॉलेज के बाद में जब आप b.ed की लाइन में आए तो क्या होता है, b.ed करते करते या तो बहुत लोगों की शादी हो जाती है पहली बात, या तो शादी हो जाती है ठीक तब b.ed कर रहे होते हैं, या b.ed करते करते बीच में पता चले अभी थर्ड सेमेस्टर में शादी तय हो गई है ना, शादी हो गई, तो क्या हुआ, अचानक से परिस्थितियां परिवर्तित हो गई, लेकिन फिर भी आपने समायोजन बना लिया। जैसे आप देख लो अपने क्लास में एक शौर्य की मम्मी है, एक रियांश की मम्मी है, ये सब आते हैं। अब सोचो ये लोग मम्मी बन चुकी हैं, आप, आप लेवल देखिए सर, कहने का मतलब है जितने भी यहाँ पे सर और मैम हमारे मौजूद हैं उनसे हम यही कहना चाहेंगे, आप देखिए इन लोगों का समायोजन देखिए केवल कि घर के काम, इवन कॉलेज भी जाते होंगे कभी ना कभी, तो उसके बाद में कॉलेज अगर मान लो नहीं भी गए तब भी एक घर के काम, एक बच्चे को संभालना, बच्चा, बच्चे को पूरा ट्रीट करना, उसको समझाना, इवन आप समझ सकते हैं ना बेबी की केयर कितनी। तो कुल मिला के ये समायोजन जो है ये सब किस पे, किसके अंतर्गत आएगा, रॉबिन्सन और रॉबिन्सन के अनुसार बुद्धि के अंतर्गत आएगा। अमूर्त रूप से सोचने की क्षमता, अर्थात जिन, जो ऐसे चिंतन जिन्हें जिनको आपने देखा ही नहीं, मतलब आप सिर्फ सोच रहे हो कि अगर मेरा एक्सीडेंट हो गया, या अगर आप सोच रहे हो कि अगर मान लो बंदर आ गया, हम छत पे कपड़े फैलाने गए हैं, छत में बाउंड्री नहीं है, अगर बंदर आ गया हम कूद गए तो क्या होगा, क्या हम मर जाएंगे, क्या हमको सिर्फ चोट लगेगी, क्या हमारे पैर टूटेंगे, या फिर हमें कुछ भी नहीं होगा, मैं शक्तिमान की तरह नीचे आ जाऊंगा। तो मतलब ये जो अमूर्त रूप से आप सोच रहे हैं, जैसे ही, जैसे ऐसे समझ लो आपने एक बुक खोली और बुक में सिर्फ वो जो लिखा हुआ है वो नहीं, आपको यहाँ पे कुछ और ही दिख रहा है, कुछ तस्वीरें दिख रही हैं, किसी की आ, क्या कहते हैं आप किसी यादों में अगर खोए हुए हैं तो ये भी आपका किसके अंतर्गत आएगा? अमूर्त चिंतन। बहुत लोगों को भाई बड़ी मजा आ गई इस एग्जाम्पल में, क्या बात है, कनेक्ट कर पा रहे हो क्या चीज़ों को? बोलो जल्दी, बोलो फटाफट से। <laughs> Just part of joke only, आप लोग बोर ना हो बस इस वजह से, है ना। तो वो सब किसके अंतर्गत आएगा? बुद्धि के अंतर्गत, रॉबिन्सन और रॉबिन्सन के अनुसार। अब वुडवर्थ ने क्या कहा कि बुद्धि कार्य करने की एक विधि है, आप जो कुछ वर्क कर रहे हो वो किसके अनुसार कर रहे हो, अर्थात वो किसकी एक्टिंग, मतलब intelligence is the way of acting, बुद्धि कार्य करने की एक विधि है। जो कुछ आप वर्क कर रहे हो वो सब किसके अकॉर्डिंग काम करेगा आपका? तो बुद्धि के अकॉर्डिंग काम करेगा। अब जरा टर्मन के अकॉर्डिंग देखो क्या कहा गया कि बुद्धि अमूर्त विचारों के बारे में सोचने की योग्यता। अमूर्त विचार अभी मैंने आपको बताया क्या, वही इसी सब चीज़ें कि अभी जैसे आपको मान लो मामा के घर जाना है सपोज, ठीक, जैसे हाँ चलो मामा के घर मान लो, ठीक है, अभी हम लोग जाएंगे, न्यू न्यू कपड़े पहनेंगे, फिर तैयार होंगे, फिर ड्राइवर आएगा, फिर मामा के घर जाएंगे, यार कहीं रास्ते में जैम तो नहीं मिल जाएगा, ट्रैफिक तो नहीं मिल जाएगा, हम प्रॉपर टाइमिंग पे पहुंच पाएंगे भी कि नहीं पहुंच पाएंगे, मान लो वहाँ गए है ना, और वहाँ मेरे को मुझे चोट टू लग गई या, या मेरे कपड़े गंदे हो गए, तो ये जो ये आप ये इतनी ये अमूर्त चिंतन है, क्योंकि अभी आप मामा के घर पहुंचे नहीं है ना, आप अभी रेडी हुए, ये आप एक दिन पहले चिंतन कर रहे हैं कि काश ऐसा होगा, ठीक। तो जो आप सोच रहे हैं सिर्फ कल्पना मात्र है, है ना, वही क्या है, बुद्धि है। किसके अनुसार? रॉस के अनुसार, ठीक। अब रॉस के अनुसार नवीन सॉरी हाँ देखो रॉस के अनुसार नवीन परि एक मिनट एक मिनट, ये टर्मन के अनुसार बताया मैंने, जो बुद्धि अमूर्त विचारों के बारे में सोचने की योग्यता है, ठीक। ये मामा वाला एग्जाम्पल बेटा टर्मन के अनुसार है, ठीक। अब जरा रॉस के अनुसार पढ़ लो कि नवीन परिभाषा से चेतन अनुकूलन की ही बुद्धि है, मतलब नए तरीके से सोचना, यानी conscious adaptation of to new situation is intelligence, मतलब नवीन परिभाषा से चेतन अनुकूल ही बुद्धि है। थार्नडाइक के अनुसार क्या बताया गया, ये इंपॉर्टेंट है, पढ़ना जरूर आपको, क्या कि गत अनुभवों से लाभ उठाने की योग्यता ही बुद्धि है। इन्होंने बताया कि गत अनुभव यानी कि जो बीते हुई जो बीती हुई आपके ऊपर बातें थी या कह लो जो समस्याएं आपके ऊपर आई हैं पिछले कुछ सालों में, उनसे जो आपने सीखा है, अब जब वैसी कुछ समस्याएं आपके सामने आ रही हैं तो वहां पर जो आपने सीखी हैं चीज़ें वो अब जब यहाँ पे आप इंक्लूड कर रहे हैं कि ऐसा नहीं करेंगे वरना इनका फिर से सामना करना पड़ जाएगा, तो यही बुद्धि है। या आप ऐसे कह लो कि एक बच्चा फिर वहाँ एडमिशन लेने जा रहा था, मैम मैंने उसको मना कर दिया, मैंने कहा क्यों मना किया, बोले मैम मैंने एडमिशन लिया था उस वहाँ पे, तो वहाँ ना तो पढ़ाई हुई ना कुछ हुआ, उसके बाद में हम जब दिक्कत आई तो उन लोगों ने साथ भी नहीं दिया, इवन हमसे पाँच सौ रुपये एक्स्ट्रा ले लिया था प्रैक्टिकल के समय, उनसे पाँच सौ रुपये, तो कुल मिला के आप हमने उनको निगेटिव चीज़ें बता दी, अपना अनुभव उनसे शेयर कर दिया, तो अगर वो उस अनुभव को यूज़ कर लेता है तो वो भी किसके अंतर्गत आएगा, बुद्धि के अंतर्गत आएगा। अब देखो विनय ने क्या किया, बुद्धि को चार शब्दों में निहित किया, क्या ज्ञान, आविष्कार, निर्देश एवं आलोचना। बात समझ में आई? इन सभी परिभाषाओं की एक सामान्य विशेषता यह है कि इन परिभाषाओं में बुद्धि को कई तरह की क्षमताओं का गढ़ को का गढ़ माना जाता है। इनका विश्लेषण करने पर हम निम्न तथ्य पर पहुँचने पहला, बुद्धि विभिन्न क्षमताओं का संपूर्ण योग होती है। इसका मतलब यह है कि बुद्धि में किसी एक प्रकार की क्षमता नहीं होती है, इसमें कई प्रकार की क्षमताएँ होती हैं। इन क्षमताओं का पूर्व योग ही बुद्धि है। बुद्धि के सहारे व्यक्ति किसी समस्या के समाधान में सूचना का सहारा लेता है, वह पूर्व अनुभव का लाभ बुद्धि के द्वारा उठाता है। फिर देखो, बुद्धि के सहारे व्यक्ति उद्देश्यपूर्ण क्रियाएँ करता है। जो व्यक्ति जितना अधिक उद्देश्यपूर्ण व सार्थक क्रिया करता है वह उतना अधिक बुद्धिमान माना जाएगा। कि अब आप बताओ कितने बुद्धिमान हो, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्या कि बुद्धि के सहारे व्यक्ति उद्देश्यपूर्ण क्रिया करता है। मतलब ऐसे काम करो जिनका कोई उद्देश्य हो, निरर्थक कार्य ना करो कि पता चले वो कागज की नाव बना के आराम से बारिश में बाहर है, उसका वो निरर्थक है, कोई मीनिंग नहीं है कि आप बनाओगे और बढ़िया उसमें बैठ के चले जाओगे, या वो नाव किसी आपके साथी के पास पहुँच जाएगी, वो देखेगा या देखेगी, या राहुल ने नेहा के लिए भेजा या नेहा ने राहुल, मतलब ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए। यानी कि ऐसा आप ऐसी क्रियाएँ करो जो उद्देश्यपूर्ण हो, ठीक। फिर देखो, जो भी कुछ नाम हम ले लेते हैं बीच में, वो हम किसी इंटेंशन से नहीं ले रहे हैं, ठीक, just part of joke only है, ठीक, ये सीरियसली ना लेना भाई मेरी बात को। हम ऐसे चाहते हैं कि क्लासेस ऐसे हों कि आप लोग बस बोर ना हो, है ना। अब देखो, कहने का तात्पर्य ये है कि अगर आप अभी से इस टॉपिक को मान लो बहुत अच्छे से पढ़ रहे हो, तो आपने सोचा ये मेरे ना ऐसा है, मैम जब कह रही है तो मैम की बात मान लेते, टेट सीटेट में पूछा जाएगा, चलो दो चार पॉइंट्स के नोट्स बना लिया जाए। तो आपने पहले ही सोच लिया इन नोट्स बनाने का उद्देश्य क्या है, टेट सी टेट क्लियर करना बीएड के साथ साथ, ठीक। तो ये क्या है, ये ज़्यादा अधिक क्या उतना ही अधिक बुद्धिमान माने जाएँगे। मतलब जब आपने ये सार्थक क्रियाएं की है ना, तो आप अपेक्षाकृत अन्य बच्चों से ज़्यादा बुद्धिमान माने जाएँगे। ये हो गई उदाहरण स्वरूप बात। बुद्धि व्यक्ति को वातावरण के साथ प्रभावशाली ढंग से समायोजन या अनुकूलन करने में मदद करती है। कम बुद्धि वाले व्यक्ति में समायोजन की क्षमता कम होती है, मतलब वो जल्दी जल्दी कहते हैं ना, उस परिस्थिति में अनुकूल नहीं होते, मतलब बोलते हैं कि हम यहाँ एडजस्ट नहीं कर पा रहे हैं। बुद्धि से व्यक्ति में विवेकशील चिंतन व अमूर्त चिंतन करने में भी मदद मिलती है। मतलब यह हुआ कि योग्य कि जो व्यक्ति बुद्धिमान है उसके सोचने या समझने का तरीका विवेकपूर्ण, तर्कपूर्ण एवं युक्ति संगत होता है। कहने का तात्पर्य, जैसे अमूर्त चिंतन भी किसके अंदर ज्यादा होगा, जो उसके अंदर ज्यादा बुद्धि होगी। वो कैसे, जैसे मान लो आपको कोई बिजनेस करना है, ठीक है, आप अपना पूरा माइंड से सोच रहे हो कि यार ये बिजनेस अगर हम करेंगे करेंगे तो यार ऑनलाइन इसमें ज़्यादा क्रेज है, हम ऑफलाइन दुकान खोलने से बेटर है कि ऑनलाइन किसी कंपनी से जुड़ जाएँ और अपना बिजनेस शुरू कर दें, तो हमको वहाँ पे ज़्यादा अर्निंग होने लगेगी। भाई मेहनत हम अपने बिजनेस को स्टार्टअप लेने में भी खड़ा मेहनत करेंगे और ऑनलाइन जुड़ेंगे तो उसमें वहाँ पे मेरी लागत कम लगेगी और अर्निंग ज़्यादा होगी। इसमें तो ऑफलाइन में अब इस समय दुकान खोलने में तो कोई वारंटी नहीं है कि लगे कि बिक्री होगी ही होगी। मैंने अगर पाँच लाख रुपए इन्वेस्ट किया है तो क्या हम पाँच लाख निकाल पाएँगे ही निकाल पाएँगे। लेकिन जब हम ऑनलाइन बिजनेस की अपेक्षा की तरफ बढ़ेंगे तो उसमें हमारी लागत कम है, इवन हमको हर मंथ की सैलरी मिलने लगेगी। मतलब अगर हमारे पास खुद के रुपए नहीं है तो हम बिजनेस ना ही शुरू करके हम ऑनलाइन बिजनेस की तरफ चले जा रहे हैं। तो कहने का मतलब ये है कि जब आप अपनी चीज़ें आगे की ओर सोचते हैं, तर्कशील चिंतन करते हैं, फिर सोचते हैं क्या ये सही है, क्या ये गलत है, ये हो गया तर्कपूर्ण चिंतन। फिर आपको जो जो आपका डिसीजन होता है वो आप कैसे लेते हैं, अपने दिमाग से लेते हैं, अपने विवेक से लेते हैं, ठीक। अब देखो, बुद्धिमान व्यक्ति प्रायः कठिन और जटिल कार्य करते हैं और उनके कार्यों में मौलिकता मौलिकता अधिक होती होती है। कैसे? कठिन और जटिल कार्य पहले करते हैं कौन, जो बुद्धिमान व्यक्ति होते हैं। अब नेचर ऑफ intelligence क्या होता है, यानी बुद्धि का विकास का क्या है। सबसे पहले देखो सीखने की योग्यता, पढ़ लो बच्चा, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हम बार बार यही कह रहे हैं कि भाई बुद्धि का स्वरूप तो कोई निश्चित हो नहीं पाया आज दिन तक, लेकिन समय समय पर कुछ विद्वानों ने जो परिभाषाएं प्रस्तुत की है, है ना, वह इसके एक पक्ष या विशेषताओं से संबंधित थी। लेकिन बुद्धि का स्वरूप क्या है, इसका वर्णन हम निम्न आधार पर करेंगे। पहला, सीखने की योग्यता। डियर बॉन्ड के अनुसार बुद्धि सीखने या अनुभव के लाभ उठाने की क्षमता है, यानी कि हम सामने वाले से कितना सीख पा रहे हैं ये भी हमारी intelligence पावर पर डिपेंड करता है। मैम कैसे, आइए बताते हैं। जैसे मान लीजिए आप मेकअप की क्लास लेने गए, ठीक, तो मेकअप की क्लास है, वहां पे कितने बच्चे बैठे हैं एक बैच में, मान लो पच्चीस, सिखा वही मेकअप रहे हैं, इनको भी, उनको भी, उनको भी, उनको भी, लेकिन जिस बच्चे ने ज़्यादा अच्छे से सीखा है ना, उसके बाद में उसने उस सीखने के बाद में उस अनुभव को अब कहीं और यूज़ किया, मतलब दोबारा मेकअप यूज़ किया अपने क्लाइंट के लिए, तो ये क्या है, तो अनुभव, ये इनका, इनके अनुभव से ये सब सीखे, तो इनका लाभ इन बच्चों ने उठा लिया जब, तो यही सीखने की योग्यता को निर्धारित करता है, ठीक। अब देखो, भारतीय मनीषियों एवं विद्वानों ने ज्ञान को जीवन का प्रमुख साधन और साध्य माना है। अतः जो व्यक्ति अधिक से अधिक ज्ञान ग्रहण कर लेता है उसे समाज उच्च स्थान देता है। इसके प्रमुख प्रतिपादक वुडवर्थ, थार्नडाइक ए और, और कौन है, बकिंघम, ठीक। फिर देखो, समस्या समाधान की योजना। रायबर्न के अनुसार बुद्धि वह शक्ति है जो हमको समस्या का समाधान करने और अपने उद्देश्य को प्राप्त करने की क्षमता देती है। प्रत्येक व्यक्ति को विकास के साथ साथ विभिन्न प्रकार की समस्याओं का सामना करना होता है। जो व्यक्ति इन समस्याओं पर जितनी जल्दी विजय प्राप्त कर लेता है या उससे छुटकारा प्राप्त कर लेता है, वही सबसे अधिक बुद्धिमान माना जाता है। अतः समस्या समाधान में प्रयोग की गई योग्यता ही बुद्धि है। कहने का मतलब, देखो एक लाइन में बोल दिया इन्होंने कि समस्या समाधान, जो आपने अपनी सारी एबिलिटी लगा दी ना किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने में, वही intelligence है, उसे ही बुद्धि कहेंगे। जैसे छोटे बच्चों को ना आप देखो पजल वाले गेम दो, दस पांच बच्चों को सेम पजल वाला गेम दो, जो बच्चा सबसे पहले पजल बना दे समझो वो ज्यादा इंटेलिजेंट है। क्यों? क्योंकि उसने उस समस्या का समाधान किया कि अन्य की अपेक्षा जल्दी किया। अमूर्त चिंतन की योग्यता के अगर बात करें तो टर्मन जी के अनुसार एक व्यक्ति उसी अनुपात में बुद्धिमान होता है जितनी उसमें अमूर्त चिंतन की योग्यता होती है। यानी कि अमूर्त चिंतन इनके अनुसार, किसके अनुसार, टर्मन जी के अनुसार अगर आप बात करेंगे तो इनके, इनका कहना था कि जो आपका अमूर्त चिंतन है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, intelligence के, यानी बुद्धि के। यानी कि जितना ज़्यादा आप अमूर्त चिंतन करेंगे अच्छे तरीके से, प्रभावी तरीके से, इसका मतलब आप उतने ही इंटेलिजेंट हैं, उतनी ही आपके अंदर बुद्धि है। ठीक, अब जरा देखो क्या है, अकॉर्डिंग टू टर्मन क्या कहा गया कि प्रत्येक व्यक्ति दो प्रकार से चिंतन प्रक्रिया को अपनाता है। पहला मूर्त रूप से चिंतन करके ज्ञान प्राप्त करना, दूसरा अमूर्त रूप से चिंतन करके। अमूर्त रूप से मतलब है जो हमारे साथ नहीं है वही कि उनकी कल्पना और स्मृति के आधार पर ज्ञान प्राप्त करना, अतः अमूर्त चिंतन में जो व्यक्ति सफल होता है उसे बुद्धिमान कहा जाता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि बुद्धि एक समान नहीं रहती, अपितु ज्ञान में वृद्धि के साथ साथ बुद्धि में भी निरंतर वृद्धि होती रहती है। बुद्धि व ज्ञान में बुद्धि की, बुद्धि व ज्ञान में बुद्धि की जा क्या है, बुद्धि व ज्ञान में वृद्धि की जा सकती है। ठीक, अब देखो पर्यावरण से सामंजस्य की योग्यता की यदि बात की जाए तो विलियमसन ने जीवन की परिस्थितियों और नवीन समस्याओं में सामान्य मानसिक अनुकूलन ही बुद्धि है। कैसे कि प्रत्येक व्यक्ति जीवन में विकास करता है, विकास के समय सफलताएं व असफलताएं दोनों ही आती हैं। जो व्यक्ति दोनों में समाजीकरण एवं सामंजस्य करते हुए, क्या बताया मैंने कि जो व्यक्ति दोनों में समाजीकरण व एवं सामंजस्य करते हुए विकास करता है उसे बुद्धिमान माना जाता है, वह जल्दी पर्यावरण को अपने अनुकूल कर लेता है। बुद्धि के स्वरूप की परिवर्तनशीलता का व विस्तार ने विषय के बारे में विद्वानों का एक मत नहीं होने दिया। अतः आज हम बुद्धि के स्वरूप को निर्धारित करते समय सृजनात्मकता पर विशेष ध्यान देना चाहिए, क्योंकि यह एक ऐसा तत्व है जिसके अंतर्गत सभी पूर्व मत, सीखना, सामंजस्य, अमूर्त चिंतन व समस्या समाधान आते हैं। इसके अलावा इसका क्षेत्र विस्तृत है या किसी भी व्यक्ति की किसी एक योग्यता का निर्धारण नहीं करती, बल्कि संपूर्ण मानसिक योग्यताओं का, चाहे वे जन्मजात हो या अर्जित कर निर्धारण करती हूँ। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि बुद्धि व्यक्ति की जन्मजात योग्यता है जिसकी, जिसका स्पष्टीकरण सृजनात्मकता के द्वारा होता है। अब देखो बुद्धि की कुछ विशेषताएं हैं, क्या है? पहला, बुद्धि जन्मजात शक्ति है। कहने का तात्पर्य ये क्या है कि पाश्चात्य मनोवैज्ञानिक जो आपके बर्ट जेंसन आदि ने अपने अनुसंधान के आधार पर बताया कि व्यक्ति की बुद्धि वंशानुगत होती है। जिस प्रकार लंबाई वंशानुगत होती है ना, उसी प्रकार बुद्धि भी वंशानुगत होती है। जैसे मम्मा पापा आपके पढ़ने में इंटेलिजेंट है ना, तो बच्चा भी अपने आप इंटेलिजेंट होगा। बस कभी-कभी नहीं होते हैं। क्यों? देखो कभी-कभी होता है बच्चा दादी दादू पे भी पढ़ जाता है, ठीक। तो मान लो आप दोनों दोनों लोग इंटेलिजेंट नहीं हो ना, मम्मा ना पापा, बच्चा फिर भी बहुत इंटेलिजेंट है, सुपर डुपर स्मार्ट है आपका, तो इसका मतलब वो अपने दादू दादी पे पढ़ गया होगा, है ना। अब देखो, बुद्धि से उचित विकास के लिए पर्यावरण का महत्व क्या है। यहाँ पर्यावरण से तात्पर्य शैक्षिक व सामाजिक पर्यावरण से है। मनोविज्ञान ने दावा किया है कि बुद्धि के विकास के लिए सामाजिक पर्यावरण भी जरूरी है। जिस पर्यावरण में बालक रहता है वह कुछ समय बाद उसी के अनुरूप ही क्रिया करता है, अर्थात बुद्धि का विकास भी उसी के अनुरूप होता है। फिर देखो, यौगिक क्रियाओं द्वारा जन्मजात बुद्धि में वृद्धि संभव है। पश्चिमी मनोवैज्ञानिकों के विपरीत भारतीय मनोवैज्ञानिकों का दावा है कि योग क्रियाओं द्वारा मनुष्य की जन्मजात बुद्धि में 30 से 40% तक की जा सकती है, और यह बात अब पाश्चात्य मनोवैज्ञानिकों ने भी स्वीकार, स्वीकार करने लगे हैं। फिर बुद्धि सीखने से की योग्यता है। बुद्धि क्या है आपका? सीखने की योग्यता है। किसी काम को आप किस तरीके से सीख रहे हैं, किस तरीके से लर्न कर रहे हैं, ये सब किस पर डिपेंडेंट होता है? intelligence पे, यानी कि बुद्धि पे। फिर देखो, अधिगम के अनुभव द्वारा व्यक्ति के व्यवहार में होने वाले परिवर्तन को व्यक्ति अपनी बुद्धि के अनुसार ही अनुभव करता है। अतः मनोवैज्ञानिक कथन है बुद्धि सीखने की योग्यता है। ये किसका कथन है? तो मनोवैज्ञानिक कथन है, इसमें कोई टीका टिप्पणी नहीं कर सकता है। फिर जरा देखो, ये आपको बस इतने पॉइंट्स और पढ़ने हैं, फिर करेंगे सेशन को, ज़्यादा नहीं पढ़ना है ना, तो टेंशन ना लो। देखो, बुद्धि समझ, बुद्धि समस्या समाधान की योग्यता है, यानी कि कोई भी प्रॉब्लम हुई तो आप कैसे सॉल्व करेंगे उसको, चुटकियों में, मिनटों में सॉल्व कर देंगे अपने माइंड से। फिर बुद्धि पर वंशानुक्रम और वातावरण का भी प्रभाव पड़ता है। सबको पता है कि बुद्धि एक महत्वपूर्ण विशेषता है कि उस पर वंशानुक्रम तथा वातावरण दोनों का ही प्रभाव पड़ता है, क्योंकि मनोवैज्ञानिक ने कहा है कि 80% बुद्धि तो जन्मजात होती है, मतलब आपके जन्म के समय ही होती है, लेकिन 20% बुद्धि को अर्जित किया जा सकता है जो कि वातावरण द्वारा ही क्या है, पॉसिबल है, संभव है। इसीलिए कहते हैं कि बुद्धि पर वंशानुक्रम व वातावरण दोनों का ही प्रभाव पड़ता है। तो ये पूछा जा सकता है कि बुद्धि पर किनका किनका प्रभाव पड़ता है, ऑप्शन ए बुद्धि, ऑप्शन बी वंशानुक्रम भी, ऑप्शन सी इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन डी बोथ। तो आप क्या टिक कर क्या हो गए, बोथ। किसका किसका, तो बुद्धि और बोलो वंशानुक्रम का। बुद्धि का विकास जन्म से लेकर किशोरावस्था के मध्यकाल तक होता है। प्रिंटर ने कहा कि बुद्धि का विकास जन्म से लेकर किशोरावस्था के मध्यकाल तक होता है। उन्होंने बुद्धि का विकास 16 वर्ष तक व अन्य मनोवैज्ञानिक ने बुद्धि का विकास 20 वर्ष तक माना है। तो प्रिंटर ने क्या माना है, 16 वर्ष तक, और अन्य ने क्या माना है, 20 वर्ष तक माना है। फिर देखो, बुद्धि का विकास यानी डेवलपमेंट ऑफ intelligence, विकास एक सतत तथा क्रमिक प्रक्रिया है। बालक जन्म के पश्चात विकास के, विकास की विविध अवस्थाओं के अनुरूप शारीरिक तथा मानसिक विकास करता है। जिस प्रकार बालक का शारीरिक विकास किशोरावस्था के अंत तक पूर्ण हो जाता है, उसी प्रकार बालक, देखो, उसी प्रकार बालक का मानसिक विकास अर्थात बौद्धिक की विकास भी किशोरावस्था की समाप्ति तक पूर्णता को प्राप्त कर लेता है। बुद्धि विभिन्न मानसिक योग्यताओं का योग है, जिनके आधार पर बुद्धि का मापन करके बालक के बौद्धिक विकास को स्पष्ट करने का प्रयास किया जाता है। अतः विकास की अवस्थाओं के अनुसार बालक की बुद्धि का विकास व विवरण इस प्रकार है। कैसे? देखिए, अब हम आपको ज़्यादा देर नहीं रोकेंगे, ये वाला टॉपिक और पढ़ लो, बुद्धि का विकास। ये मतलब ये हंड्रेड नहीं, वन हंड्रेड टेन परसेंट पूछा जाता है, सीरियसली पढ़ लो ना ये वाला टॉपिक। आपका टेट हो या आपका सी टेट हो या इवन आपका सुपर टेट हो, जहाँ पर भी आपका ये सी डी पी का क्वेश्चन बनेगा ना, वहाँ पर ये टॉपिक ज़रूर पूछा जाएगा। So it's my humble request to you all कि पढ़ लो फटाफट से। और हाँ, एक चीज़ और बता दें आज आपको कि शाम कि शाम की कक्षा में आना ना भूलिएगा। शाम की कक्षा बहुत इंपॉर्टेंट है एक शिक्षक के दृष्टिकोण से। कल शाम की बात कर रहे हैं, ठीक, तो बिल्कुल आना ना भूलिएगा। अब आपको बताते हैं कि हम लोग आज इस टॉपिक में क्या पढ़ेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बोलो तो लिख दें या बताओ तो एक स्टार बना दें लो, ठीक। अब कुछ, अब देखो, विकास का एक सतत तथा क्रमिक प्रक्रिया है। बालक जन्म के पश्चात विकास की विविध अवस्थाओं के अनुरूप शारीरिक तथा मानसिक विकास करता है। मतलब पहले बच्चा क्या है, थोड़ा बड़ा हुआ, फिर उससे बड़ा हुआ, फिर उससे बड़ा हुआ, फिर बोलना सीखा, फिर चलना सीखा, फिर दिमाग लगाना सीखा, झूठ बोलना सीखे, पता चले उससे पानी गिर गया, पानी गिराया तुमने? नहीं मम्मा, हमने थोड़ी ना गिराया, अपने आप गिर गया। फिर आप, फिर आपने बोला अभी एक, एक दें, अभी मारे कूटे अभी तुमको, बताओ जल्दी बताओ तुमने गिराया ना? नहीं। फिर वो धीरे से बोलेगा नहीं। फिर बोल अभी दूं एक कान के नीचे, बता रहे हो कि नहीं बता रहे हो, जल्दी बोलो, बोलो कि नहीं बोल रहे हो? तो वो हम ना, वो हम उधर से निकल रहे थे तो वो मेरा मम्मा पैर थोड़ा सा टच हो गया इसलिए गिर गया, हमने गिराया थोड़े ना था, ऐसे बोलेगा वो आपसे। मतलब वो आपको उल्लू बनाने की कोशिश करेगा, ठीक है। तो कहने का तात्पर्य ये है कि थोड़ा थोड़ा विकास होता है तो वो किस क्रम में होता है ना, आइए ये सिखाते हैं आपको। बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बहुत मजे से पढ़ेंगे, सेशन के एंड तक बने रहिएगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और कमेंट जरूर करिएगा, ठीक। अब देखो, जिस प्रकार बालक का कि शारीरिक विकास किशोरावस्था के अंत तक पूर्ण हो जाता है, ठीक है। मतलब जो शारीरिक विकास होता है वो बच्चे का कब से कब तक होता है, तो किशोरावस्था। किशोरावस्था जरा बता दो, जरा देखें कितना याद है सबको। किशोरावस्था कब से कब तक मानी गई है, मतलब अब हम ऑप्शन भी नहीं देंगे, बोलो किशोरावस्था किस एज से किस एज तक मानी गई। जैसे पैंसठ साल से लेकर के सत्तर साल तक मानी गई है कि दो साल से लेकर के एक साल चार साल तक मानी गई। ये इस तरीके से आपको बताना कि किशोरावस्था कितने वर्ष से कितने वर्ष तक मानी गई। पूरा पूरा टॉपिक पढ़ाया है मैंने किशोरावस्था की क्लास का, नहीं देखा है तो देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। बताओ फटाफट से। अब देखो, जैसे जो शारीरिक विकास है वो बच्चे का कब पूर्ण हो जाता है, किशोरावस्था तक। उसी प्रकार बालक का जो मानसिक विकास है, मतलब जो माइंड का डेवलपमेंट है, बुद्धि का जो विकास है, विकास भी किशोरावस्था की समाप्ति तक पूर्णता को प्राप्त कर लेता है। मतलब अब आपको बुद्धि का विकास, मतलब जब आप किशोरावस्था में होते हैं तब तक पूरा हो जाता है। अब देखो, बुद्धि विभिन्न मानसिक योग्यताओं का योग्य है, योग है।
जिनके आधार पर बुद्धि का मापन करके बालक के बौद्धिक विकास का स्पष्ट करने का प्रयास किया जाता है। अतः विकास की अवस्थाओं के अनुसार बालक की बुद्धि का विकास का विवरण इस प्रकार है। पहला, देखो ऐसे ही पूछते हैं यहीं से क्वेश्चन। पहला क्या है आपका? शैशवावस्था। क्या है, क्या पढ़ा रहे हैं अब हम? शैशवावस्था। इसमें क्या बुद्धि का विकास कैसे होता है? तो देखो इस अवस्था में शिशु जन्म के आरंभ प्रारंभिक से दो वर्ष में अपनी, यानी शैशवावस्था आपकी कब से मानी गई? तो जीरो से टू इयर्स तक। इसमें अपने इंद्रियों के माध्यम से अनुभूति करता है। प्राप्त अनुभवों से ही शिशु का मानसिक विकास होता है। बुद्धि का विकास अंतिम तीन वर्षों यानी तीन से पांच वर्षों में तीव्र गति से होता है। ठीक, कहने का तात्पर्य ये क्या है, जब जब बच्चे का विकास सबसे ज्यादा किस एज में होता है तो तीन से पांच वर्ष में के तीन ज्यादा जल्दी होता है। इसलिए वह ज्ञान प्राप्त करने के लिए विभिन्न प्रकार के प्रश्न पूछता है। बहुत से क्वेश्चन पूछते हैं ना छोटे छोटे बच्चे। देखो मान लो आप कहीं गए तो आपसे पूछेंगे दीदी ये क्या रखा है, मान लो टेबल पे फ्लावर रखा है, ठीक है, दीदी ये क्या रखा है, आपने कहा बेटा ये फ्लावर है, फूल इसको बोलते हैं ना, ये फ्लावर है सुंदर सा। दीदी ये वाइट क्यों है? अगर आपने उसको बता दिया कि वाइट बेटा वाइट है, नेचुरल कलर होता है, ठीक है, तो दीदी इसका पिंक कलर भी आता है। मतलब वो आपको एकदम कितने क्वेश्चंस पूछेगा, इतने क्वेश्चन पूछेगा, कभी कभी तो बड़े प्यारे लगते हैं, <laughs> लेकिन पता चले जब आप कोई काम कर रहे हो और वो आपसे ऐसी बकवास भरी बातें करें, बकवास क्या बड़ी प्यारी कह लो, है ना, बच्चे वाली बातें तो प्यारी कह सकते हो, प्यारी प्यारी बातें करें तो आपको बड़ा इरिटेशन हो गई, अरे यार कहाँ से कहाँ ये हमारे दिमाग चटने आ गया। मान लो आप अपनी पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है, और मान लो आपके यहाँ कोई छोटा बच्चा है, ठीक है, आएगा आपके पास, ये क्या है, ये क्या पढ़ रहे हो, ये अच्छा इसमें ये ऐसे लिखा होता है, अच्छा पता चले पेन ले लिया पूरे में आपके में सब गन जो है इधर उधर ऐसे ऐसे करके पूरा सब ऐसे ऐसे कुछ भी डिजाइन बना दिया बढ़िया सी, है ना। सो, ये सब चीज़ें क्या हैं बच्चे के अंदर होती हैं, वो बहुत से प्रश्न पूछते हैं, ठीक। इस आयु में बालक में अनुकरण की प्रवृत्ति अधिक पाई जाती है, मतलब वो सीखते बहुत हैं। जैसे क्या होता है, एक अब मैं अभी बताऊँ, मेरे मोहल्ले में एक बच्चा है ऐसे ही, तो अभी मतलब वो यहाँ इसी एज में होगा, शैशवावस्था में ही है अभी वो। उसे बोलो बेटा, उसे बोलो भैया पापा बाबा जो है कैसे गुस्सा करते हैं बताओ ज़रा, बाबा कैसे गुस्सा करते हैं, तो पता है एकदम जैसे घुर्राने वाली आवाज़ नहीं होती ना, ऐसे ऐसे निकाल के बताएगा प्रॉपर एकदम। तो पता है पूरे पूरे जब भी उसके पास कोई जाता है तो उससे सिर्फ यही पूछता है क्यों मज़े भी आते हैं भाई, अच्छा तो लगता ही है जब बच्चों को खिलाओ। तो क्या कहेंगे, कहेंगे बाबा भैया कैसे बोलते, तो बताएगा तो कहने का मतलब क्या, इसमें बच्चा इस आयु में अनुकरण की प्रवृत्ति अधिक पाई जाती है, मतलब वो सीखता बहुत है, कॉपी बहुत करता है चीज़ों को, वह अपने से बड़ों के व्यवहार का अनुकरण करके ज्ञानवर्धन करता है। मतलब ऐसा नहीं कि सिर्फ इसी परिप्रेक्ष्य में सीख रहा है, वो वैसे भी चीज़ों को सीखता है। देखो अब जब आप लोग इस एज में खाना खाओगे ना, तो बच्चों को जब चम्मच कटोरी से खिलाओ तो उनको बड़ा अच्छा लगेगा, ठीक, तो उनको लगेगा कि हम भी बड़ों की तरह खा रहे हैं ना। इस अवस्था में कल्पना शक्ति का आधिक्य होने के कारण वह शिशु कल्पना लोक में विचरण करते हुए विकास करता है। यद्यपि इस अवस्था में उसकी कल्पनाएँ सीमित होती हैं तथा उनमें चिंतन का अभाव पाया जाता है। मतलब इसमें जो होता है वो बहुत दूर तक नहीं सोच पाते हैं, लेकिन कल्पनाएँ भी सीमित होती हैं। अब देखो जरा, बाल्यावस्था में बुद्धि का विकास क्या है, डेवलपमेंट intelligence किसमें, चाइल्डहुड यानी बाल्यावस्था में। तो बालक के बौद्धिक विकास की सबसे श्रेष्ठ अवस्था बाल्यावस्था, यानी कि इस अवस्था में सबसे ज्यादा आपका मेंटल डेवलपमेंट होता है बच्चे का। तो इस अवस्था में बालक की बुद्धि की तीव्र गति से विकास होता है। मनोवैज्ञानिक का कहना है कि बालक की बुद्धि लगभग पचहत्तर प्रतिशत विकास इसी अवस्था में होता है। किस अवस्था में? बाल्यावस्था में होता है, है ना। उसके अंदर देखो किशोरावस्था क्या है। किशोरावस्था में बुद्धि का विकास, इस अवस्था में किशोर तथा किशोरियों की बुद्धि का विकास मंद गति से परिपक्वता की ओर अग्रसर होता है। यानी कि अब एक एज में तो यहाँ विकास हो गया था, लेकिन अब जो है किशोरावस्था में वो मंद से परिपक्व की ओर, यानी कि जैसे आप देखो ना, कभी-कभी बोलते ना कि अभी इन परिपक्व नहीं है इसलिए इन्होंने छोटी गलती की है, वरना इनके अगर इतनी अक्ल होते, बोलते नहीं अगर इनके इतने परिपक्व होते तो ये गलती थोड़े ना करते, ऐसे बोला जाता है ना नॉर्मली, नॉर्मल लैंग्वेज में हम लोगों के यहाँ। जैसे मान लो कोई गलती कर दी तो पहले तो डांटे जाओगे खूब आराम से, मम्मा पापा लंका लगाएँगे आपकी, फिर उसके बाद में बोलेंगे अरे ठीक है चलो छोड़ो, मम्मी पापा को मान लो समझा रहे हो, पापा मम्मी को समझा रहे हो, अरे ठीक है छोड़ो बच्चे तो हैं अभी, है ना, यही बोलेंगे ना, बच्चे तो हैं, अरे चलो हो गई गलती तो हो गई, कोई बात नहीं, इतनी अकल होती, बोलते इतने परिपक्व होते हैं अगर तो ये गलती ही काहे करते हैं, है ना। भाई किशोरावस्था में तो बहुत गलतियां होती हैं, ऐसी ऐसी गलतियां होती हैं कि क्या ही बताएं। इस अवस्था में ही तो सिर्फ कल्पनाएं होती हैं, है ना, हम यहाँ जाएंगे, हम वहाँ जाएंगे, हम ऐसे घूमेंगे, हम लॉन्ग ड्राइव पे जाएंगे, और फिर जब ये सब बातें पापा या मम्मी को यानी आपकी फैमिली को पता चलती है ना, फिर आपकी सारी लॉन्ग ड्राइव, सारी जो आपने सीन्स क्रिएट कर रखे होते हैं उन सबकी ब्लंडर हो जाते हैं, वो सब फिनिश हो जाता है, और फिर बालक किस में चला जाता है बोलो, थोड़ा सा डिप्रेशन में एक एज में, इसी एज में सब जाते हैं। इसी एज में कुल मिला के जितने ब्लंडर्स होते हैं वो सारे किशोरावस्था में ही होते हैं बच्चे के साथ, है ना। बहुत मारे जाएंगे, पीटे जाएंगे, बहुत कुछ सोचेंगे, है ना, उनके अंदर इतनी ज़्यादा उथल पुथल रहती है इस अवस्था में कि इस ये वाला चैप्टर एक बार हमारे कहने में पढ़िएगा आप, इसी चैनल में आ, किस में होगा देखो, पेपर थ्री या पेपर टू में हो आप, इस पेपर थ्री में ही है आपका, तो चेक करना ज़रा किशोरावस्था वाला चैप्टर ज़रूर पढ़ लेना जा करके एक बार, बहुत मज़ा आएगी, है ना। मज़ा का मतलब ऐसा नहीं है नॉलेज मिलेगा उससे, और पेपर में क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे और अच्छा भी लगेगा। और कैसी लगी वो वहाँ पे कमेंट कर देना, हम देख लेंगे आपको, ठीक। अब देखो इस अवस्था में किशोर तथा किशोरियों की बुद्धि का विकास मंद गति से परिपक्वता की ओर अग्रसित होता है। किशोर की समस्त मानसिक शक्तियों का विकास इस अवस्था में ही होता है, ठीक है। अब देखो वे इस अवस्था में अधिगम, ध्यान, अमूर्त चिंतन, समायोजन, मनन तथा समस्या समाधान करने की पूर्ण योग्यताएँ प्राप्त कर लेते हैं। मतलब जो लर्निंग पावर है, कंसंट्रेशन है, ये सब कुछ इस एज में उनको मिल जाता है। फिर देखो बुद्धि का निर्धारक, डिटर्मिनेंट ऑफ intelligence, बुद्धि एक अत्यंत जटिल प्रत्यय है, इसके स्वरूप को निर्धारित करने में मनोवैज्ञानिक एक मत नहीं हो सके। इसके अतिरिक्त बुद्धि के निर्धारक कौन कौन से हो सकते हैं, तो इस पर मनोवैज्ञानिक एक मत नहीं है, अतः बुद्धि के निर्धारक कारकों का ज्ञात होगा अत्यंत आवश्यक है। बुद्धि के निर्धारक कारक माने जाते हैं क्या क्या, पहले सबसे पहले अनुवांशिकता, यानी कि आपके अगर मम्मा पापा बहुत इंटेलिजेंट हैं तो आप भी सीधी सी बात है नो डाउट कि इंटेलिजेंट होंगे। इन केस मान लो नहीं है तब भी आप इंटेलिजेंट हैं, तो कैसे इंटेलिजेंट हो, तो आप दादी दादू पे अपने पड़ गए होंगे, ठीक है। तो ये सब कैसी चीज़ें होती हैं, हेरिडिटी से रिलेटेड यानी अनुवांशिकता से रिलेटेड होती है। बालकों की बुद्धि अपने माता पिता की बुद्धि से पर्याप्त मात्रा में समानता दिखाई देती है। अनुवांशिक रूप से जैसे क्या हुआ, आपको एग्जाम्पल देते हैं। जैसे मान लो कि बुआ, मान लो कि मामा के बच्चा पढ़ने में अच्छा नहीं है, ठीक, तो मम्मा क्या कहेंगे आपकी, हाँ एक यहू बहुत पढ़त रहे, मतलब एक इनके ये भी बहुत अच्छे से पढ़े थे और अब इनके ये बच्चे भी बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं। जैसे तुम, जैसे मान लो मामा मिल गए तो मान लो मामा तो छोटे हैं ना मम्मा से, तो क्या कहेंगे, कहेंगे जैसे तुम मक्कार थे बचपन में वैसे यहू मक्कार हुए हैं, गए तो तुम ही पे हैं, पढ़े तो तुम ही को हैं, पढ़े तो अपने पापा ही को हैं। तो कहने का मतलब ऐसे बोलते हैं ना, तो मतलब अनुवांशिक रूप से भी अलग अलग बालकों को एक समान वातावरण में पालन पोषण होने के उपरांत भी उनकी बुद्धि लब्धि में भिन्नता पाई जाती है। मतलब दो रोटी आप इस बच्चे को भी दे रहे हो, दो रोटी आप इस बच्चे को भी दे रहे हो, इसके मम्मा पापा भी सेम है यानी यही है, और इसके वाले मतलब इनके भी मम्मा पापा वही हैं। भाई मम्मा पापा तो सेम है, बच्चे दो हैं, लेकिन अब आप उनको सेम तरीके से उनको पाल रहे हो, पोस रहे हो, मतलब प्यार दे रहे हो, सब बातें, लेकिन फिर भी उनका लेवल ऑफ intelligence क्या है, अलग अलग है। बुद्धि लब्धि उनकी में क्या पाई जाएगी, डिफरेंस डिफरेंस डिफरेंट होगी, ठीक। अब देखो समरूप जुड़वा यानी आइडेंटिकल ट्विन चिल्ड्रन जो होते हैं, इनकी बुद्धि में अधिक मात्रा में समानता पाई जाती है। देखो एक जुड़वा होते हैं दो तरीके के, एक होते हैं फ्रेटरनल ट्विन यानी कि भ्रातीय जुड़वा बच्चे, एक होते हैं समरूप जुड़वा बच्चे। तो जो समरूप जुड़वा बच्चे होते हैं, समरूप का अर्थात जो सेम दिखते हों। देखो कभी कभी होता है, आप देखो कभी कभी एक लड़की हो जाती है जुड़वा में भी, है ना, और एक लड़का हो जाता है, और कभी कभी मान लो दोनों ही लड़के होंगे, दोनों ही लड़कियां होंगी, लेकिन फिर भी वो समान नहीं दिखते हैं। मेरे घर के सामने एक ट्विन है, है ना, वो क्या है, एक तो बहुत ही ज़्यादा गोरा है, एक बहुत ही ज़्यादा है, एक क्या कह सकते हैं कल्लू एकदम, उसका नाम ही रख दिया गया कल्लू, कल्लू कल्लू सब लोग उसको बल बुलाते हैं, बहुत चिढ़ाते हैं, है ना। तो कहने का मतलब ये है कि एक तो ऐसा लगता है अमेरिका से आया, एक ऐसा लगता है कि वो कौन से क्रिकेटर्स वेस्ट इंडीज से बुलाया गया। तो मतलब जब समरूप दिखे हैं बच्चे तो मान के चलो कि उनके में अधिक मात्रा में समानता पाई जाएगी, लेकिन यदि भ्रातीय जुड़वा बच्चे हैं तो इनकी बुद्धि में अधिक समानता नहीं पाई जाती है। फिर देखो पर्यावरण क्या, एनवायरनमेंट। अनेक वैज्ञानिकों ने अपने अपने अध्ययनों द्वारा स्पष्ट किया कि बुद्धि के विकास में वातावरण का भी प्रभाव पड़ता है। बुद्धि के निर्धारक कारकों में वातावरण कारकों को प्रभाव में निम्नलिखित रूप से स्पष्ट किया जा सकता है। पहले जिन बालों का पालन पोषण धनी तथा उत्प्रेरक पर्यावरण में किया गया था, उनकी बुद्धिलब्धि उन बालकों की बुद्धिलब्धि की तुलना में अधिक पाई गई थी। भाई उनको किसी चीज़ की कमी नहीं हुई, है ना। और जिन बालकों का पालन पोषण गरीबी तथा उत्प्रेरक के वातावरण में हुआ, औसत योग, है ना, तो उनका उतना नहीं पाया गया।
देखो, जिन बालकों का पालन पोषण धनी तथा उत्प्रेरक पर्यावरण में किया गया था, उनकी बुद्धि उन बालकों की बुद्धि लब्धि की तुलना में अधिक पाई गई थी जिन बालकों का पालन पोषण गरीबी तथा उत्प्रेरक वातावरण में हुआ था। मतलब जिन बच्चों को कोई कमी ही नहीं महसूस हुई ना, तो सीधी सी बात है उनका intelligence लेवल अच्छा रहा। औसत योग्यता ऊपर वाले बालकों के ऊपर प्रतिकूल वातावरण पर बुरा असर पड़ता है। सामान्य भाई बहनों एवं जुड़वा बालकों के एक जैसे वातावरण में रखने पर उनकी बुद्धि में समानता उन सामान्य भाई बहनों भाई बहनों एवं जुड़वा बालकों की अपेक्षा अधिक पाई गई, जिन्होंने अलग अलग वातावरण में रखा गया। एक समान वातावरण में पलित पालित पोषित अनुवांशिकी रूप से भिन्न बालकों की बुद्धि लब्धि भिन्न पाई गई। हेल्थ यानी स्वास्थ्य, मनोवैज्ञानिक ने अपने अध्ययन में यह स्पष्ट किया है कि अच्छे शारीरिक स्वास्थ्य पर बुद्धि का अनुकूल प्रभाव पड़ता है। शारीरिक स्वास्थ्य अच्छा होने पर मानसिक विकास भी अच्छा होता है। शारीरिक रोगों के कारण उचित मानसिक विकास में भी कठिनाई होती है। सेम यही टॉपिक आपको कल भी पढ़ाएंगे। बाकी ये मान के चलो बहुत अच्छा चैप्टर चल रहा है, इससे आपके TET C TET super TET में तो हंड्रेड टेन परसेंट भैया राजा क्वेश्चन बनेंगे ही। मेरे प्यारे सर और मैम, है ना, हमें पता है आप लोगों को सर कहने में मैम कहने में बड़ी मजा आती है, क्योंकि हमको दिख रहे हैं आप एक टीचर हैं, ठीक। और इसीलिए मैंने अपने क्लास का नियम भी रखा है कि आप लोग आपस में बातचीत करेंगे तो मैम और सर करके ही बोलेंगे, है ना, या फल या ए बी सर या सी डी मैम करके, ठीक। कहने का मतलब जो भी उनका नाम हो आप उनके आगे सर या मैम लगाइए। यहाँ पर लगना चाहिए कि b.ed की क्लासेस चल रही हैं। आप इतना मेंटेन बना कर रखिए आपको कि सामने वाला देखे तो यही बोले कि आपके टीचर हैं। मतलब आप उठिए बैठिए खाइए, आपकी बातों में इतनी गहराई हो, है ना, तर्कपूर्ण आपके चिंतन हो। जब भी आप बोलें तो जैसे नहीं सौ बातों की एक बात बोलें लेकिन एकदम ठोस बोलें, तो आपकी बातों में कहते नहीं वजन हो, आपके शब्दों में कुछ गहराई हो। इस तरीके से बातचीत जब आप करेंगे तो सीधी सी बात है सब यही बोलेंगे कि भाई बहुत मतलब लगता है शिक्षक हैं एकदम। अब देखो ये है आपका PG Point का चैनल, ये है आपका TELEGRAM CHANNEL, सो इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कहाँ मिल जाएगा, कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा, ठीक। तो वहाँ से जरूर ज्वाइन कर लेना पीडीएफ के लिए। अब इसी पर रिलेटेड आपकी क्लास चार पाँच दिन चलेगी इस टॉपिक से रिलेटेड। और बाकी देखो, बाकी क्या कहें आपसे, हम हमेशा यही जाते समय बुलवाते हैं कि अपनों के लिए बोलो। जरा उससे पहले एक बात बताओ, हमने देखा कुछ दिन से कुछ बच्चे कमेंट नहीं कर रहे हैं। आप बताओ हमें कोई बच्चे का नाम लेके कि आपने कमेंट क्यों नहीं किया, आपने कमेंट क्यों नहीं किया। भाई कमेंट करने का मतलब ये नहीं है कि हमें कुछ बहुत कुछ मिल रहा है, नहीं। हमें, मैं आपको अब यहाँ पे क्या ही रियलिटी बताऊँ, लोगों को लग रहा होगा ना कि यहाँ पढ़ा रहे हैं तो हमें बहुत कुछ मिल रहा है। हाँ मिल रहा है, सिर्फ आपका प्यार मिल रहा है, और ये स्नेह, ये प्रेम ही हमारे लिए इस समय सबसे बड़ा धन है, आप ये मान के चलिए। बाकी अपने शब्दों से हम क्या ही बयां करें, है ना। कोई ऐसा नहीं, कोई खास दुख नहीं है मेरे को, मेरे पास सब कुछ है, संपन्न है, है ना। और भगवान की, ईश्वर की दृष्टि से कि हमारे मतलब घर पे भी कोई दिक्कत नहीं है, है ना, और एक अच्छे परिवार से हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन बस ये है, दिक्कत ये है कि मैं अगर रोज़ आपके लिए इतनी मेहनत कर रही हूँ, आप आपको हम क्या ही बताएं, ये मान के चलिए कि ये आपके लिए रात रात पीडीएफ बनाई जाती हैं, सब काम बहुत अल्टीमेट तरीके से हो रहे हैं ना। तो लाइक करिए चैनल को और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश कर दो, एक बार शेयर कर दो। बार बार वही बात बताऊं मैं, कमेंट रोज किया करो, रोज किया करो, पता नहीं कुछ लोग हैं तो रोज करते हैं। So very very thank you so much for all that aspirants who did every comment in every video, है ना। उसके बाद में देखो और एक बात बता दें कि हाँ, आप लोगों का TELEGRAM CHANNEL वन के का परिवार हो चुका है। सो ये आप लोगों का प्यार ही तो है कि आज आप वन के हो गए हैं, मतलब मेरा जो परिवार है ये एक हज़ार लोगों का हो गया है। सो ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। और सबसे पहली बात तो आप लोगों को बधाई, और आप लोगों के बिना ये असंभव था मानो। And thank you so much for being a part of this family, it's means a lot for me. Thank you to sir and ma'am. Okay, so हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी बोलो भाई, बोलो बोलो, हाँ तो अपनों के लिए वेरी गुड। और मेरा आशीर्वाद अपने फैमिली से, मम्मा पापा चाची चाचू से भी ले लीजिएगा, और आप लोग भी दे दीजिएगा आशीर्वाद हमको, ठीक। सो चलते हैं, फिर मिलते हैं आपसे अन्य क्लास के माध्यम से। और सबका ध्यान रखिएगा, अपना भी ध्यान रखिएगा। Till then take care, bye bye.